आज हम आपको एक ऐसे बच्चे की प्ले स्कूल की फीस दिखाएंगे जिसको देख के आपको लगेगा ये तो किसी शादी का खर्च है। प्ले स्कूल वह शुरुआती पाठशाला होती है जहां बच्चे खेलना, पढ़ना और बैठना सीखते हैं। ऐसे प्ले स्कूल की फीस मोस्टली जो है दस हजार से लेकर पचास हजार रुपए सालाना होती है। भारत में पिछले एक दशक में शिक्षा के क्षेत्र में कई बेहतर बदलाव देखने को मिले हैं, लेकिन स्कूलों की बढ़ती फीस भी एक बड़ा मुद्दा बनी हुई है। भारत ही नहीं पूरी दुनिया में सभी अभिभावक परेशान रहते हैं स्कूल की फीस को लेकर। अभी एनसीईआरटी बुक को लेकर मामला चल रहा है। पिछले कुछ वर्षों में देश के विभिन्न हिस्सों में स्कूलों और कॉलेजों की फीस में भारी वृद्धि देखी गई है। दिल्ली के एक व्यक्ति ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अपने बेटे की प्ले स्कूल की फीस जो है रिसेंटली शेयर की है। उन्होंने बताया कि साल भर में उन्होंने फीस के तौर पर जो है स्कूल को चार लाख तीस हजार रुपए का भुगतान किया है। ये आपकी चॉइस है, आप अपने बच्चे को कहाँ पढ़ाना चाहते हैं। परेशान अभिभावक ने जो है सोशल मीडिया पर अपनी पीड़ा शेयर करते हुए कहा कि छोटे से बेटे की पढ़ाई पर खर्च हुई यह रकम उनकी पूरी स्कूली शिक्षा से ज्यादा है। यानी प्ले स्कूल में बच्चे की पढ़ाई पर एक साल में चार लाख रुपए खर्च हुए और उससे कम रकम में जो है पिता की पूरी स्कूल की पढ़ाई हो गई। यहाँ पे आप देख रहे हैं academic ईयर 2024-25 जिसमें रजिस्ट्रेशन फीस जो है वन टाइम नॉन रिफंडेबल है, ये दस हजार रुपए लिया गया है। एनुअल फीस जो है पच्चीस हजार रुपए ली गई है और term वन में देखिए अप्रैल मई जून 2024 के लिए अट्ठानवे हज़ार सात सौ पचास रुपये लिया गया और term टू के लिए जुलाई का सितंबर के लिए अट्ठानवे हज़ार सात सौ पचास रुपये लिया गया है। इसी तरह से जो है term थ्री और फोर में भी जो है जुलाई से लेकर मार्च 2025 तक जो है अट्ठानवे हज़ार सात सौ पचास रुपये लिया गया है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं टोटल फीस academic ईयर 2024-25 की बन रही है चार लाख तीस हजार रुपये। आकाश कुमार नामक व्यक्ति की पोस्ट पर जो है कई यूजर्स ने रिएक्शन दिया। हजारों लोगों ने इतने महंगे संस्थानों में प्रवेश लेने के पीछे के तर्क पर सवाल उठाए। एक यूजर ने लिखा कि क्या फीस किसी अच्छी शिक्षा या पालन पोषण की गारंटी देता है? यदि नहीं तो क्या आप सिर्फ सुविधाओं के लिए भुगतान कर रहे हैं? एक।